पढ़ने वाले हैं, यानि कि जो आपका mathematical ability test का question पूचे जाते हैं reasoning में, उसके बारे में, यानि कि गणिती योगता पर एक्षण के बारे में, जितने भी question इसमें पिरवे सिर एक्जाम से पूचे गए हैं, या किसी का भी हो, तो यह class आपके सभी के लिए होने वाली है, पर आपके जितनी भी दिखतर question है, पिरवे सिर एक्जाम से पूचे गए है, जून अस्टेंट के भी और अधर एक्जाम से ठीक है, तो इसी type के question पूचे जाते हैं, आपके पिरती एक एक्जाम से हैं, तो यहाँ पर आज बात करेंगे जून अस्टेंट के बारे में, तो इसमें आज class पढ़ने वाले हैं, गडिती युगता परिक्षन, तो चैनल पर नहीं हो, subscribe कर लेना, पिछली class नहीं देखिए, तो discussion में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं, तो आज का पहला question है, जितने भी question कराँगा, सारे important है, इनको note करते चलना, यदि E का अर्थ गुणा, ठीक है, E का अर्थ क्या है, गुणा है, ठीक है, जैसे question कहता है, उसको note करते भी चले हाथ वात, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कहा, E का अर्थ जो है आपका, वो है गुणा, ठीक है, और F का अर्थ भाग है, ठीक है, F का अर्थ क्या कहा, भाग है, और G का अर्थ पिलस है ठीक है जी का अर्थ क्या कहा पिलस है और एच का अर्थ जो है माइनस है ठीक है एच का अर्थ क्या है माइनस है तो यहाँ पर इस समय करण का मान हमें बताना है तो इस पिरकार के क्यूशन पूछ ले जाते हैं अब करना कुछ नहीं है बस जो मान दियो है उसको यहाँ पर रख देना है ठीक है देखे जी का मान यहाँ पर जी का मान कितना बताया यानिके जी को पिलस कहा तो यहाँ पर पिलस रख देंगे ठीक है देखे इसको जैसे जैसे कहता है वैसे वैसे नोट करते है ठीक है तो जी गुणा बस आपका समिकर्ण हो गया अब इस समिक को उठा के हम यहां पर लिख लेते हैं ठीक है यानि के 8 g का मतलब है 8 पिलस 36 एप का मतलब है भाग और 6 h का मतलब है माइनस और 6 और e का मतलब है गुणा और यह 3 बराबर हमें इसका अंसर बताना है यह समिकर्ण हमारे तयार हो गई ठीक है अब हम करेंगे क्या बस इसको solve कर लेना है अब देखें यहां पर पहले क्या करेंगे अब यहां से पहले भाग देते हैं तो 6 छंग 36 तो कितना बचा यहां पर आप 6 गुणा 3 ठीक है अब यह हो गया अब यहां पर देखें अब आगे क्या करेंगे अब इसमें गुणा करेंगे आगे हम क्या करेंगे अब यहां पर गुणा कर देंगे यानिके 8 पिलस 6 माइनस 6 तिया 18 ठीक है गुणा हो गई अब उसके बाद क्या करेंगे पिलस करेंगे क्या करेंगे अब आगे हम पिलस करेंगे इसमें ठीक है तो अगली समिकर में क्या करेंगे पिलस करेंगे तो 8 और 6 कितने होते हैं 14-18 ठीक है 14-18 आपका यहां पर 18 या 18 हो गया तो answer क्या हो जाएगा यहनिके 14 मसे जब 18 जाएगे तो यहां पर minus के 4 answer आपका आजाएगा ठीक है answer क्या जाएगा minus के 4 आपका answer यहां पर आजाएगा तो इस पिरकार भी question पूछ लेता है आपको ध्यार लगना है question क्या कह रहा है उसी के अनुसार आपको उसको solve करना है तो पहले question को समझिए फिर उसको करिए ठीक है तो question को चाहिए आपका थोड़ा time लग जाए लेकिन question को समझने के बाद उसको solve करें ठीक है तो चलिए फिर चलते है अगले question पर तो चैनल पर नहीं हो subscribe जिरूर कर लेना देखिए question है अगला यहां पर बात करें निमली कि समिकण में दो चिन का आपस में बदल दिया गया है समिकण को सही बनाने के लिए उन दो संकेतों को खोजना है तो यहां पर हमें बताना है कोन से वो दो इन में से चिन है जिनको बदल दिया गया है और समिकण आपकी यहां पर सही हो जाएगी ठीक है यानि कि इसका कितना चाहिए आंसर 21 आना चाहिए ठीक है दीक है यहाँ पर अगर बात करें तो समयकरण में यहाँ पर क्या change किया गया दीक है यहाँ पर अगर बात करें तो सभी को हमको क्या रखना होता है आपस में हर एक को रखकर यहाँ पर देख लगे ठीक है तो यहाँ पर जोन से भी चिन आगर मेज करते हैं कहाँ पर करते हैं देखिए जैसे आपका कहीं पर अगर माइनस भाग को चेंज करके देख सकते हैं या आपका गुणा प्लस को या आपका पिलस माइनस को या गुणा और भाग को तो इनमें से कौन सा यहाँ पर आएगा उसको यहाँ पर हमें देखना है यहाँ पर अगर बात करें इस समीकरण में तो इसमें जो बदला गया है वो बता दूमें आपको यहाँ पर गुणा और भाग तो यहाँ पर गुणा और भाग को ले लेते हैं ठीक है तो समिक्रण हमारी ये है तो यहाँ पर थे कि 16 और यहाँ पर पिलस 4 भाग की जगह हमें यहाँ पर क्या करना है भाग की जगह पर यहाँ पर हमें गुणा रखना है ठीक है तो भाग की जगह पर गुणा के जग यहाँ पर भाग कर देनी है ठीक है, तो यहाँ पर भाग रख देंगे तो answer हमारा 21 आ जाएगा, अब किस परकार से आएगा देखे अब इसको देखे नीचे, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, हम भाग देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम भाग देंगे तो इसमें जब भाग देंगे, तो कितना आएगा देखे, 16 पिलस 4 गुणा 2 माइनस यानिके 7 तिया 21, तो 3 बार जाएगा, यहाँ पर आपका 3 आजाएगा, ठीक है यह समिक्रन आगे बराबर 21 उसके बाद आगे क्या करेंगे देखे, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अब गुणा करनी है, ठीक है अब क्या करेंगे, गुणा करेंगे तो इसमें गुणा करेंगे, ठीक है तो 16 पिलस 4 गुणी 8 माइनस 3 बराबर 21, ठीक है अब क्या करेंगे हम यहाँ पर पिलस करेंगे ठीक है तो यहाँ पर 16,8 को चोड़ देंगे तो यहाँ पर 16,8 कितने होते हैं आपके 24 माइनस 3 बराबर 21 ठीक है तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पर 24 माइनस 3 यानि के 21 बराबर 21 आपका आंसर हो जाएगा तो यहाँ पर आपके कौन से चिन बदले गए हैं गुणा और भाग के चिन यहाँ पर बदले गए हैं आपस में ठीक है तो इस पिरकार भी क्योशन पूछ लेता है आपको इस पिरकार की क्योशन को भी करना है ठीक है बस उसको समझिए क्योशन को सारे को रख के देखिए कौन सा सही बैट रहा है उसी का अनुसार अब इसको कर सकते हैं ठीक है चलिए अगला क्योशन देखते हैं समान पैटर्न का अनुशन करते हुए दी गई स्रंकला में लुप्त संक्या ग्याद करनी है ठीक है देखिए यहाँ पर लुप्त संक्या में ग्याद करनी है तो किस पिरकार दिया है वो हमें यहाँ पर देखना है देखिए यहाँ पर अगर देखेंगे 198, 200, 203, 208, 215, 226, 249 तो हमें यहाँ पर बताना है क्या आएगा तो यह किस पिरकार से हुआ है पहले तो उसको देख लेते हैं देखें यहाँ पर 298 में तो यहाँ पर अंतर कितने का है देखें यहाँ पर अगर देखेंगे तो यानिके प्लस 2 हुए तो आपके 200 होगे यहाँ पर देखेंगे 200, 203 यानिके प्लस 3 हुए यहाँ पर 203 प्लस 205 यानिके प्लस यहाँ पर आपके 5 हुए और यहाँ पर 208, 215 यानिके प्लस आपके 7 हुए यहाँ पर 215,226 यानिके पिलस आपके 11 हुए ठीक है यानिके 7,11 होगे पिलस उसके बाद यहाँ पर देखेंगे 226 यानिके पिलस यहाँ पर 13 हुए ठीक है उसके बाद यहाँ पर अब यह किस पिरकार से हुए है यहाँ पर हुआ क्या है तो यहाँ पर हो क्या रहा है तो यहाँ पर एक चीज़ देखेंगे आप तो यहाँ पर दो तीन पाँच साथ ग्यारा तेरा तो यहाँ पर लोजिक जो बन रहा है वो यहाँ पर एभाज्ये संक्याओं को जोड़ते चले गए है ठीक है यहाँ पर क्य होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, पिलस 17 होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर जब पिलस 17 जोड़ोंगे 249 और पिलस 17, तो आपका 256 आ जाएगा, ठीक है, क्या आएगा, 256 आपका अंसर आ जाएगा, तो इस पिरकार भी क्योशन दे देता है, आपको समझना है, जब उसको करना है ठीक है चलिए अगला किस्त देखते है यदि X का 30 35 बराबर 120 हो तो X का मान हमें बताना है ठीक है तो X का मान यहां पर हमें बताना है देखे उन्होंने क्या कहा X तो X को क्या लिखेंगे देखे एक्स और गुड़ा ठीक है एक्स और आपका गुड़ा को क्या लिखा इन्होंने कहा है 30 बराबर 120 ठीक है तो ऐसी तो लिखेंगे तो यह आपका X गुणा 30 बटे 100 बराबर 120 तो X बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा देखे तो X की अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर 120 को अगर काट दें यानिके 4 बार ठीक है अब 4 बार कट गया अब X बराबर क्या आ जाएगा यानिके 100 की 100 गुणा 4 हो जाएगा ठीक है तो एक्स बराबर क्या हो जागा यहाँ पर चार सो आंसर हो जाएगा ठीक है तो इस परकार भी क्यों से पूछ लेता है यह लूबर मेंस के एक जम्स में पूछा गया क्यों से ने ठीक है चले अगला किसों देखते हैं मिलन ने एक रुपए में दस टौपी खरी दी 25 पिरतिसत लाब के लिए उसने एक रुपए में कितनी बेचनी चाहिए तो एक रुपए में कितनी खरी दी यहाँ पर 10 खरी दी अब 25 पिरतिसत का उसे लाब लेना है ठीक है 25 पिरतिसका लाब लेना है तो मिलन को एक रुपए में बेची गई टौपी तो कितनी बेचेगा यहाँ बात वही करने वाले है ठीक है 1 बेची गई टौपी तो यहाँ पर देखें तो एक रिप में क्या बेचेगा यानिके 10 खरीदी तो गुणा कितना हो जाएगा उसे 25-35 पर लाब चाहिए ठीक है तो यहाँ पर लाब के लिए क्या करेंगे यानिके 100 वटे यानिके 125 हो जाएगा ठीक है तो 10 खरीदी हैं तो यहाँ पर दीखें 10 अब यहाँ पर इन दोनों को आपस में काट लेंगे तो 25 चोका 100 25 पंजे 125 और 5 दुनी 10 तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका 4 दुनी 8 तो 8 यहाँ पर आंसर आजाएगा यानि कि उसे एक रुपे में कितनी बेचनी चाहिए तो एक रुपे में उसे आठ टोपी बेचनी चाहिए तो उसे जब 25 का लाब प्राप्त होगा चलिए अगला केशन देखते हैं जितने भी क्यूस्ताने सारे मोश्ट हैं इनको नोट करते चलना और मैं आपको स्पीड के साथ क्यों कराता हूं ताकि आपका टाइम कम लगे ठीक है तो आप वीडियो को प्यूस करके बाद में क्लास खतम होने के बाद देख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर आप बाद में इसको नोट कर सकते हैं यहाँ तो आप नोट करते चले ठीक कहता है इसको बैसे ही solve करते चलते ठीक है तो यहाँ पर क्या कहा है उसने P का जो अर्थ है वो पिलस है Q का अर्थ माइनस ठीक है और Q का जो अर्थ है वो माइनस है तो Q का अर्थ माइनस है R का अर्थ गुणा तो R का अर्थ क्या है आपका गुणा है और S का अर्थ भाग और S का अर्थ क्या है भाग है तो यहाँ पर इसका आंसर हमें देना है ठीक है तो यहाँ पर देखें 20R 5P 10Q 20S 10 बराबर हमें बताना है तो यहाँ पर इसका मान रख देंगे देखें यहाँ पर क्या कहा 20R 5P 10Q 20S 10 बराबर क्या होगा ठीक है तो यहाँ पर हमें बताना है इसका आंसर देखें करेंगे किस पिरकार इसको अब यहाँ पर कुछ नहीं करना है बस इसके मान रख देना है तो R को क्या कहा तो R को जो कहा यहाँ पर गुणा ठीक है R को क्या कहा गुणा उसके बाद 5P को क्या कहा तो P को कहा इन्होंने पिलस तो यहाँ पर पिलस आ जाएगा उसके बाद क्या गया 10Q को कहा तो Q को कहा तो यहाँ पर minus रख देंगे उसके बाद 20 अजाएगा और S को क्या कहा भाग उसके बाद यहाँ पर आपका 10 अजाएगा ठीक है अब वह ही करना है पहले यहाँ पर भागदेंगे तो यहाँ पर समाज़गण हमारे बनेगी ठीक है तो यहाँ पर देंगे यहां से इसमें भाग देंगे तो कितना हो जाएगा यह आजाएगी समिकर्ण का 20 गुणा 10 यानिके 10 दुनी 20 ठीक है तो यहां पर कटेगा तो कितनी 2 बार तो यहां 10 आ गया उसके बाद गुणा करेंगे ठीक है उसके बाद गुणा करेंगे इन दोनों की ठीक है पहले यह solve किया फिर आपकी गुड़ा करेंगे तो 20,500 प्लस 10 माइनस 2 ठीक है अब क्या करेंगे पिलस करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा देखे यहाँ पर अब हमें क्या करना है यानि के आप यहाँ पर देखे इसको घटा देगे पहले ठीक है तो इसको घटाएंगे कितना बचेगा यानिके 100-8 ठीक है तो 100-100 तो पिलस का बचा 8 यहां से जब 10 में से दो गए तो 8 बचा यानिके 108 इसका आंसर आ जाएगा ठीक है तो इसका आंसर क्या होगा यहां पर 108 इसका आंसर हो जाएगा तो इस पिरकार भी क्यूशन पूछा गया क्यूशन है ठीक है चलिए अगला क्यूशन देखते हैं यदि इसका अर्थ जोड पिर्तिक है और गटाव है गुणा का यह है इन सब को लिखते चले ठीक है तो यहाँ पर इसको देख लेते हैं देखें क्यूशन गुमा फिरा के पूछता है वही पूछता है ज्यादा इसमें आपको डीपली नहीं पूछता है ठीक है बस आपको उसका टाइप पता होना चाहिए कोई सा भी क्यूशन हो आप उसको असानी से कर सकते हैं तो यहाँ पर क्या कहा यानि के जो इसका अर्थ है वो क्या है आपका जोड़ तो यहीं पर लेख देते हैं जोड़ और एड़ एड़ कर्थ माइनस है और हैज कर्थ गुणा है ठीक है और इसका जो अर्थ है डिजाइन डिविजन ठीक है तो यह भाग का है तो इसको यहाँ पर भाग रख देते है ठीक है तो division भाग तो आप बस यहाँ पर इस समीकलाण में इसका मान रख देंगे तो add the rate का यहाँ पर भाग आ जाएगा ठीक है इसका क्या था पिलस था और इसका क्या था यहाँ पर add the rate का आपका माईनस था और H का आपका गुणा था बस इस समीकरण को नीचे लिख लेंगे यहाँ पर इस समीकरण को हम यहाँ पर लिख लेंगे तो ठीक है 75 भाग 5 पिलस 20 माइनस 12 गुड़ा 3 इस समीकरण को solve कर लेंगे अब देखें यहाँ पर अब इनके चिनिया पर बदल गए पिर्तिक के चिन यहाँ पर आमने बदल दिये हैं अब यहाँ पर क्या करेंगे पहले भाग देंगे तो यहाँ पर देखें पहले इसमें भाग देंगे तो 15,5, 75 ठीक है तो यहाँ पर क्या जाएगा आपका 15, plus 20, minus 12, गुणा 3 ठीक है अब आगे क्या करेंगे ठीक है यहाँ पर आप क्या करेंगे यानि के पिलस करेंगे तो 15 और यहाँ पर आप पिलस कर लेते हैं 15 और 20 कितने हो गए आपके 35, minus 36 ठीक है 35, minus 36 तो यहाँ पर 35 में जब minus 36 जाएगे तो minus 1 बचेगा ठीक है तो minus 1 यहाँ पर answer हो जाएगा तो answer क्या हो जाएगा इसका minus 1 इसका answer हो जाएगा तो इस पिरकार भी क्यूशन दे देता है आपको समझना है फिर उसको करना है ठीक है चले एकला question देखते है यदि भाग का अर्थ योग यानिके भाग का जो अर्थ लिखका है यहाँ पर इसको लिख लेते हैं भाग का जो अर्थ है वो क्या है आपका योग ठीक है और पिलस का अर्थ घटा पिलस का अर्थ माइनस है और माइनस का अर्थ गुणा यानिके माइनस का अर्थ गुणा और गुणा का अर्थ है आपका भाग तो यहाँ पर यह चिन्न आपके दिये गए है तो इसका मान हमें यहाँ पर बताना है इस समीकर्ण में ठीक है दीक है यहाँ पर गुणा को क्या कहा तो गुणा को उसने भाग कहा और माइनस को गुणा कहा और भाग को जो कहा है वो पिलस कहा है और पिलस को जो का है वो माइनस का है बस इसका मान इसमें यहाँ पर रख देंगे बाकिया आपका अंसर आ जाएगा तो यहाँ पर समीकरण को नीचे देख लेते हैं देखे 60 भाग ठीक है देखे क्यों सन आपके गुमा फिरा के मैंने पेछे भी कहा तो गुमा फिरा के पूछता है तो उसको पहले लिखिए उसके बाद उसको सॉल्व करें ठीक है तो यहाँ पर 60 भाग 5 गुणा 6 पिलस ठीक है भाग का क्या हुआ था पिलस हुआ था तो पिल माइनस दो ठीक है पिलस दो माइनस आठ तो इसमें इसको सॉल्व करेंगे ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले भाग देंगे तो भाग कितने बार जाएगी 12 पंजे 60 यानिके 12 गुणा 6 पिलस दो माइनस आठ अब इसमें गुणा करेंगे ठीक है यानिके 12 चंग 72 पिलस दो म तो आंसर क्या हो जागा 24 मैंसे जब 6 आज premature जाएगे यानिके 66 आपका इसका आजाएगा तो आंसर क्या हो जाएगा Wochen 66 इसका आंसर हो जाएगा और यह आपका junior एसिस्टेंट के exam 給 question पूछा गया है तो जितने भी question कराउँगा आपके उस ही type के करा हूँआ जो type आपके पूछे जाते हैं ठीक है चलिए अगला question देखते हैं यदी हम plus को भाग देखे यहाँ पर क्या कहा यदी plus को भाग ठीक है यहाँ पर रखते जलते हैं आत वाद पिलस को क्या कहा, सोरी, पिलस को माइनस कहा, भाग को गुणा, तो यहाँ पर भाग को क्या करेंगे, गुणा करेंगे, आपस में बदल देते हैं, तो निम्न समीकर्ण क्या होगा, ठीक है, दीखें, इनको आपस में क्या करना है, बदल देना है, ठीक है, अब यहाँ पर, यह यनिके गुणा को भाग को गुणा अब भाग को गुणा करना है साथ के साथ आपसे बदल देते हैं तो निम्न समी करन का मान क्या होगा ठीक है तो यहाँ पर अगर गुणा है तो यहाँ पर हमें इसको भाग करना होगा ठीक है इसको क्या करेंगे भाग करेंगे और जब पिल करेंगे, ठीक है, क्योंकि इन चिन्рों को हमें पिलस को माइनस के साथ और भाग को गुणा के साथ बदलना है, तो इन चिन्रों को आपस में बदलेंगे, तो समीकर्ण हमारी क्या बनी, यानि यानि के 49 भाग 3 माइनस 10 पिलस 13 गुणा दो ठीक है यह समय करण बनी अब दीखें यहां पर पहले भाग देंगे तो कितना आएका 13 तिया 49 यानिके 13 ठीक है हो जाएगा तो आंसर क्या जागा यहां पर आपका 29 यहां पर आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कुशन देखते हैं अगला कुशन है यदि पिलस को भाग माइनस को गुणा से प्रतिश्ताफित कर दे तो निम्ल समय करण का मान क्या होगा देखें इनको क्या करना है आपस में जब बदलेंगे देखें पिलस को क्या करना है तो पिलस को भाग तो पिलस को यहां पर भाग कर देंगे ठीक है पिलस को क्या करना है यहां पर भाग कर देंगे और भाग को हमें आपस में प्रतिश्ताफित करना है तो भाग को क्या करना है पिलस कर देंगे और भाग 4 पिलस 3 माइनस 2 गुणा 5 इसको solve कर लेंगे ठीक है तो यहाँ पर बदलने के बाद इसको solve कर लेंगे ठीक है तो यहाँ पर पहले भाग देंगे तो कितना आएगा 4, 8, 32 पिलस 3 माइनस अब यहाँ पर गुणा भी कर देते हैं, ठीक है, क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर आपका 10 आ जाएगा, उसके बाद क्या होगा, देखें, अब इनको जोड़ देते हैं, 8 और 3, 11, 12, 14, minus 10, ठीक है, बरावर कितने जाएगा, 11 में से एक गए, 10 गए, minus, यानि कि एक आंसर यहाँ पर आपका आजाएगा, तो आंसर क्यों जाएगा, यहाँ पर एक आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो इस पर कार क्यूशन दे देता है, आपको समझना है, फिर उसको कर लेना आसानी पूर्गक, ठीक है, चलिए अगला क्यूशन देखते हैं, और यहाँ पर देख लेते हैं, इस क्यूशन को भी, यहाँ पर बात करें, कुछ समिक्रण एक बिसेज़ प्रणाली के अधार पर हल किये गए है, उसी अधार पर अनुत्रित समिक्रण का सही उत्तर देखे question में कुछ नहीं है कर나 क्या है? यहांपर देखेंगे तो यहांपर पांच परद्द्दस साथ पिलस दो को इन्हों लिखा है 725 और यहांपर 6 परद्दस नो परद्दस 0 को लिखाए 906 और यहांपर 8 परद्दस 4 3 को हमें बताना है क्या होगा ठीक है देखे यहाँ पर हुआ किस पिरकार है देखे यहाँ पर हुआ किस पिरकार है एक चीज़ देखंगे तो यहाँ पर जो आपके पहला तूसरा तीसरा अब इन्हों ने इसको क्रम पर कैसे लिखा दीक है जो पहले नमबर पर था तो उसको इन्होंने चेंज की है इधर और इसको पुचा दिया है इधर, ठीक है ? अभ इन दोने के तो आपस में change की है इनोंने इन दोने के और यहाँ पर दो जो है तीसरे नमबर पर है और पांच हमारा पहले नमबर पर है ठीक है जो 123 है उसको 231 लिख दिया है इनोंने ठीक है तो उसी पिरकार से यहाँ पर लिखा गया है ठीक है यहाँ पर एक दो तीन अब उसी पिरकार से अगर इसको यहाँ पर 231 करें यानिके 23 3 1 ठीक है तो इस प्रकार से आपका यही है आंसर ठीक है तो यहाँ पर भी ओवट रहा है तो उसी प्रकार से हम देखे यहाँ पर 1 2 3 तो 1 2 3 इसको क्या करांगे 231 ठीक है तो 200 नमबर पर क्या है यहाँ पर हमारा 2 नमबर पर 4 है ठीक है 3 नमबर पर क्या है 3 है और 1 नमबर पर क्या है 8 है तो answer क्या हो जाएगा यानि के 438 हमारा answer हो जाएगा ठीक है 438 हमारा answer हो जाएगा देखे question आपको समझना है जितना आपको आसान लगे उस तरीके से करें ठीक है जो आपको तरीका आसान लगता है उस तरीके से करें Qsern को समझना बहुत जरूरी है पहले reasoning में ठीक है तो समझने के बाद इसको हल करने की कोशिस करें पहले Qsern को समझे तो आज के topic में इतना ही कल मिलते हैं इसमें आगे Qsern के साथ चैनल पढ़ना है हो सस्क्राइब करें पीडियो अच्छी लगी हो तो like से जरूर करें चले मिलते हैं कल जब तक करें धन्यवाद